हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dipankar. Welcome to photograph tips Hindi. और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन से इस तरह का टाइम लैप्स वीडियो बना सकते हैं। तो इससे पहले भी मैंने एक टाइम लैप्स का वीडियो बनाया था और उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे आप DSLR से ऐसे टाइम लैप्स वीडियो बना सकते हैं। मगर दोस्तों यहाँ पे DSLR में टाइम लैप्स वीडियो बनाने के लिए आपको DSLR का ज़रूरत होता था और आपका DSLR में इंटरवल टाइमर शूटिंग ऑप्शंस होना भी बहुत ही ज़रूरी होता था। और वहाँ पे आपका DSLR द्वारा कैप्चर किया गया उन सारे फोटोज़ को एडिट करने के लिए और उसको टाइम लैप्स में कन्वर्ट करने के लिए आपको आपका PC या लैपटॉप में एक एडिटिंग सॉफ्टवेयर की भी ज़रूरत होता था। मगर दोस्तों यहाँ पे मोबाइल में टाइम लैप्स शूट करने का जो मेन एडवांटेज है, यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ लगेगा एक स्मार्टफोन और आपको लगेगा एक मोबाइल ट्राइपॉड। दोस्तों आजकल एंड्रॉयड स्मार्टफोन सभी के पास होता है। अगर आपके पास कोई ट्राइपॉड या मोबाइल ट्राइपॉड नहीं है तो मैंने कुछ कम प्राइस का मोबाइल ट्राइपॉड का AMAZON link नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए है। अगर आपके पास नहीं है तो आप वहां से खरीद सकते हैं। दोस्तों आजकल ज़्यादातर मोबाइल ब्रांड में डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप में ही टाइम लैप्स वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाता है। अगर आपके स्मार्टफोन में ये ऑप्शंस नहीं है तो भी आप टाइम लैप्स वीडियो कर सकते हैं। तो मैं उन दोनों प्रोसेस ही आपको बताऊंगा, आप बस ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों पहले अगर यहाँ पे Redmi या Xiaomi की फ़ोन की बात करें तो Redmi का फ़ोन में डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप में ही आपको टाइम लैप्स वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शंस मिल जाता है। तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा यहाँ पे कैमरा में और उसके बाद यहाँ पे वीडियो कैमरा में, और वीडियो कैमरा में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिखेगा, आपको वहाँ पे टैप करना है और यहाँ पे ही आपको टाइम लैप्स रिकॉर्डिंग का ऑप्शंस नजर आएगा। मगर उससे पहले आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा सेटिंग्स में और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आपको दिखेगा टाइम लैप्स इंटरवल, कौन सा सिचुएशंस में आपको कितना इंटरवल रखना चाहिए ये मैंने मेरा जो पहले टाइम लैप्स का वीडियो है उसमें मैं बताया था। तो ज़्यादातर 3 से 5 सेकेंड एवरेज ठीक ठाक है, तो आप यहाँ पे इंटरवल को 4 सेकेंड में सेट कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे इंटरवल को सेट करने के बाद टाइम लैप्स को एक्टिव कर लीजिए और यहाँ पे टाइम लैप्स ऑप्शंस को एक्टिव करने के बाद आप अपने जिस फ्रेम का टाइम लैप्स वीडियो लेना चाहते हैं वहाँ पे जाके आप अपना मोबाइल को ट्राइपॉड के साथ लगा लीजिए और आपको फ्रेम सेट करने के बाद आप बस रिकॉर्डिंग बटन पे प्रेस कर दीजिए और आपका मोबाइल ऑटोमेटिकली आपको टाइम लैप्स वीडियो बना के दे देगा। तो दोस्तों यहाँ पे सिर्फ Redmi का नहीं, बहुत सारा स्मार्टफोन ब्रांड में आपको डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप में ही टाइम लैप्स वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आप पहले आपका स्मार्टफोन का डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप का सेटिंग्स में जाके देख लीजिए कि वहाँ पे टाइम लैप्स वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शंस है कि नहीं।
अगर वहाँ पे टाइम लैप्स वीडियो का ऑप्शंस नहीं है तो भी आप टाइम लैप्स वीडियो बना सकते हैं आपके स्मार्टफोन से। तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर से टाइम लैप्स का कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर में टाइम लैप्स वीडियो बनाने के लिए बहुत सारे आपको फ्री एप्लीकेशन मिल जाएगा और आप इनमें से कोई भी एक को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ लैपसीट को, और यहाँ पे लैपसीट को डाउनलोड करने के बाद अब मैं इसे ओपन करता हूँ और ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा, वो है न्यू कैप्चर। और यहाँ पे न्यू कैप्चर में प्रेस करने के बाद आपको नीचे बहुत सारा ऑप्शंस दिखेगा। तो आप यहाँ पे इंटरवल टाइम को सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से वीडियो रेजोल्यूशन को चेंज कर सकते हैं। तो जनरली आप लैपसीट में इसको 480p तक कर सकते हैं और अगर आप फुल HD में रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आपको प्रो वर्जन को परचेज करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे 480p कर लेता हूँ। और ये सब सेट करने के बाद अगर आप यहाँ पे कैप्चर बटन को प्रेस करेंगे तो आपका स्मार्टफोन हर उस इंटरवल टाइम में एक शॉट लेना स्टार्ट कर देगा। और इसके बाद आप जब इसको स्टॉप करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिखेगा। तो आप यहाँ पे ट्रिम कर सकते हैं, आप यहाँ पे आपका टाइमलैप्स वीडियो में इफेक्ट डाल सकते हैं, आप म्यूज़िक डाल सकते हैं। और अगर आप वो सब नहीं करना चाहते हो तो बस यहाँ पे सिंपल रेंडर पे प्रेस कर दीजिए, यहाँ पे आपका वीडियो का टाइटल दे दीजिए और इसके बाद क्रिएट वीडियो करते ही आपका टाइम लैप्स वीडियो बन जाएगा। दोस्तों यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के तौर पे लैपसीट ऐप को आपको दिखाया। आपको प्ले स्टोर में इससे बेहतर भी बहुत सारा एप्लीकेशन मिल जाएगा, तो आप उनमें से किसी भी एक को डाउनलोड करके टाइम लैप्स वीडियो बना सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिए। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में भी कांटेक्ट कर सकते हैं, तो मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है किसी और वीडियो में।